हेलो, नमस्कार, जय हिंद। जीतने वालों को मेरा सलाम और जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। कविकुल सीरीज़ के अंदर आज हम बात करेंगे रघुवीर सहाय साहब की। आज के जो अपने हस्ताक्षरण लेखक हैं वो है रघुवीर सहाय साहब। इनके जीवन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें और इनके प्रमुख रचनाओं को देखेंगे। और जो जो भी कविकुल इस सीरीज़ के अंदर मैं हस्ताक्षर लेखक कवि आपको करवा रहा हूँ, अति महत्वपूर्ण है, इस बात को आप ध्यान में रखिए चलिएगा। जन्म की बात करें अगर हम इनकी पूरे जन्म काल की बात करें तो जन्म होता है भैया इनका उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। रघुवीर सहाय का जन्म कब होता है? उन्नीस सौ उनतीस में। और निधन की अगर हम बात कर लेते हैं इनकी तो ये होता है निधन इनका उन्नीस सौ नब्बे में। तो उन्नीस सौ उनतीस में जन्म और निधन उन्नीस सौ नब्बे में। ठीक है, प्रमुख रचनाओं की ओर चलते हैं और रचनाओं से संबंधित कि किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला इनको और अन्य रचनाओं की क्या कुछ विशेषता है वो देखेंगे। प्रमुख रचनाएं, क्योंकि ज़्यादातर है जो रचनाएं या फिर किस रचना पर साहित्य अकादमी या जो ज्ञानपीठ, किसी रचना पर ज्ञानपीठ मिलता है किसी हस्ताक्षर को, तो वो ही पूछा जाता है। ठीक है, प्रमुख रचनाओं में अगर हम बात करें तो पहली रचना आप लिखिए, हंसो हंसो जल्दी हंसो। हंसो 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 जल्दी हंसो, कई बार परीक्षा में आई है ये। हंसो हंसो जल्दी हंसो। दूसरी मैं रचना की बात करूं तो लोग भूल गए हैं, ये भी कई बार पूछी गई है। लोग भूल गए हैं, लोग भूल गए हैं। ठीक है, लोग भूल गए कि समय उन्नीस सौ बयासी देखने को मिलता है। और आत्महत्या के विरुद्ध, आत्महत्या के विरुद्ध ये रचना भी कई बार पूछी जाती है, उन्नीस सौ सड़सठ। और रचना की मैं बात करूं तो मेरा प्रतिनिधि, मेरा प्रतिनिधि, मेरा प्रतिनिधि, यहाँ पर तीनों एक ही मात्रा छोटी है, <coughs> छोटी आएगी। ठीक है, आगे देखिए, हमने हंसो हंसो जल्दी जल्दी हंसो, लोग भूल गए आत्महत्या के विरुद्ध मेरा प्रतिनिधि, ये रचनाएं लिखी इनकी। इनके बाद में आप रचना लिखिए इनकी, सीढ़ियों पर धूप में, सीढ़ियों पर सीढ़ियों पर धूप में बड़ी प्रसिद्ध रचना है और ये प्रथम काव्य संग्रह था। ये भी पूछा जा सकता है कि रघुवीर सहाय का प्रथम काव्य संग्रह कौन सा, तो आप बताओगे सीढ़ियों पर धूप में। ठीक है, आत्महत्या के विरुद्ध देख ली, लोग भूल गए देख ली, मेरा प्रतिनिधि। एक रचना और है, कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियाँ, कुछ कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियाँ, ठीक है, इसका आप लिखिए नाइनटीन एटी नाइन समय लिख लीजिए। जो हमने बात की थी लोग भूल गए हैं, इस रचना पर इनको क्या मिला था? लोग भूल गए हैं, इस रचना पर आप लिखिए, इस रचना पर इनको मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार। साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था लोग भूल गए रचना पर, और ये मिला था आपके उन्नीस सौ चौरासी में। कब मिला था? उन्नीस सौ चौरासी में मिला था। हमने एक रचना देखी, हंसो हंसो जल्दी हंसो, इसमें आपातकाल से संबंधित कविताओं का संग्रह, तो ये भी आप लिख लीजिए, नोट कर लीजिए विशेष बातों में जो थी हंसो हंसो जल्दी हंसो, क्योंकि कई बार किस बात से संबंधित, किस विशेषता से संबंधित रचना लिखी गई है वो भी पूछ लिया जाता है। हंसो हंसो जल्दी हंसो, ये रचना का कंटेक्स्ट अगर देखा जाए तो आपातकाल से संबंधित कविताओं का संग्रह। लिखो, आपातकाल से संबंधित कविताओं का संग्रह, आपातकाल संबंधित कविताओं का संग्रह है इसमें, ठीक है। और रघुवीर सहाय साहब का जो काव्य संग्रह प्रत्येक, उसके प्रारंभ भूमिका लिखी गई, कहाँ से क्या है चीज़ ली गई है, ठीक है। एक सीढ़ियों में धूप में जो रचना है, इसके अंदर एक अनाहत जिजीविषा, या यूँ कहें कि जो मिडिल क्लास जीवन है, मध्यम वर्गीय जीवन का जो दबाव है और लोकतंत्र की जो विडंबनाएं हैं, उसका चित्रण देखने को मिलता है हमें सीढ़ियों पर धूप में। तो ये थे अपने रघुवीर सहाय। इनसे संबंधित अगर रचनाओं संबंधित सवाल आया तो इस वीडियो से जो इंपॉर्टेंट रचनाएं थी मैंने करवाई, यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो फिर लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ही करना है आपको, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है। डिस्क्रिप्शन में अपनी ऐप का लिंक लिंक भी मिल जाएगा। बाकी प्ले स्टोर पर जाओगे आप, Navsrijan Classes सर्च करोगे, Navsrijan Classes, तो आपको अपनी एप्लीकेशन भी मिल जाएगी, इसको इंस्टॉल कीजिए। यहाँ पर मैं फ्री टेस्ट भी डालता रहता हूँ। बाकी फ़र्स्ट ग्रेड का, फ़र्स्ट ग्रेड हिंदी का अपने सुपर हंड्रेड यहाँ पर बैच चल रहा है। कॉलेज लेक्चर की टेस्ट सीरीज़ यहाँ पर सेकंड पेपर की साहित्य इतिहास वाली डाली हुई है, तो आप जुड़ सकते हैं, अपने तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं।